प्रतिक्षा और रवी ने बीज चड़क पर किया टमाशा देड़ रात सड़क पर रवी पर किस ने किया हमला शो में आने वाला है कौन साथ नया drift कलर्स टीवी के शो धरम पतनी में आए दिन धरम पतनी की टैटल को लिकर काव्या और प्रतिक्षा एक दूसरे से लड़ाई जगडा तो करती ही रहती है वहीं बीच में दोनों के फस चाता है रवी ऐसे में आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि रवी और प्रतिक्षा के बीच में एक बहुत ही बड़ा जगडा होने वाला है पहले ये जगडा घर के चार दिवारी के अंदर तक ही सीमित था लेकिन अब इनकी बहसबाजी बीच चड़क पर आ पहुँची है रात के समय में दोनों एक दूसरे से लड़ रहे हैं गाड़ी खड़ी है वहाँ पर बाहर रवी की ऐसे में यहाँ पर कुछ कुछ कुंडों ने भी अटैक किया है रवी के उपर जहां पर प्रतीक्षा का भी एक एक्शन है जो काफी जादा आप सब को हैरान कर सकता है इन सब के बीच में प्रतीक शा ने रवी को जोर का धख्का दिया है और रवी जमीन पर चाकर गिर्गिया है जमीन से उटे के बाद रवी ने अटाटाक किया है एक आदमी पर जो कार के अंदर बैठा है रवी के उपर हमला करने के लिए अब यह हमलावर कौन है और शो में इनकी क्या नहीं आगे कहानी बढ़ने वाली है यह सब कुछ अब देखना बहुत दिलचस्प होगा धरम पत्नी शो आपको कैसा लग रहा है हमें कॉमेंट सेक्शन के जरीए जरूर बताएं और चानल को सब्सक्राइब करना ना भोलें